नमस्कार दोस्तों, एक नया एक्साइटिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे फोर एस थर्टी एम्पियर का जो bms है, ये वाला bms इसके कनेक्शन के बारे में। इस bms का जो कनेक्शन है बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि मैक्सिमम लोगों का ये कन्फ्यूजन रहता है कि bms का सब कनेक्शन करने के बाद इसमें से आउटपुट नहीं निकलता है एंड बहुत सारा एरर आता है। कभी इसमें तेरह चौदह वोल्ट होने के बाद भी, बैटरी में चार्ज होने के बाद भी bms का आउटपुट नहीं होता है, मोटर नहीं चलता है या फिर कोई भी एक्सेसरीज नहीं चलता है। तो इसको कैसे सॉल्व किया जाए उसके बारे में बात करेंगे, bms का पूरा कनेक्शन डिटेल्स में आपको बोलेंगे। तो पहले तो देखिए आपका ये वाला एक bms आता है, इसमें bms में आपको देखिए ऐसा एक bms का प्लेट मिल जाता है, ये कनेक्टर का ये चीज़ एंड ये कनेक्टर एंड वायर सेट। तो आपको पहले तो देखिए इस bms में ये आपका one two three four five ten MOSFET वाला ये bms है एंड इसमें आपका इधर पे P minus and P plus ये जो दो टर्मिनल है इससे ही आपका बैटरी का, इसमें से ही आपका बैटरी का डिस्चार्ज एंड चार्ज दोनों का ही वायर निकलता है। जैसे कि देखिए मैंने इधर पे किया है, ये जो बैटरी मैं बना रहा हूँ इधर पे ये Lithium Phosphet battery pack है, ये लिथियम फॉस्फेट का bms है, सेम bms लिथियम आयन का भी आता है आपका, लिथियम फॉस्फेट का भी आता है, दोनों के लिए कनेक्शन सेम है। फॉस्फेट में ये जो बैटरी देखिए फोर्थ सीरीज का ये battery pack है एंड ये टोटल छः सेल पैरेलल में है, तो 36 एम्पियर का। तो ये बैटरी आपका 12 वोल्ट 36 एम्पियर आवर का बैटरी है, छत्तीस एच का। ये देखिए मैंने P minus और P plus में ढाई एम एम का वायर को कनेक्ट किया एंड उससे मैंने ऐसा एक एक्स टी सिक्सटी कनेक्शन से आउटपुट निकाला है, ठीक है। सेम है ये वाला एक्स टी सिक्सटी का फीमेल कनेक्टर, ठीक है। इससे मैं कनेक्ट करके बैटरी को चार्जिंग एंड डिस्चार्ज दोनों ही कर पाऊंगा। और एक बात दोस्तों, अगर आपको लिथियम बैटरी को रिलेटेड कोई भी एक्सेसरीज चाहिए, जैसे कि BMS battery pack, full complete battery pack, ऐसा गोल्डन टेप, निकल स्ट्रिप, सब कुछ आपको myinnovation.in पे अवेलेबल हो जाएगा। उधर से आप लोग बुक कर सकते हो एंड आपके घर पे होम डिलीवरी ये लोग प्रोवाइड करता है, ठीक है। एकदम ऑप्टिमम प्राइस में बेस्ट क्वालिटी क्वालिटी के साथ आपको सभी लिथियम बैटरी रिलेटेड एक्सेसरीज सब कुछ मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो पे बैक करते हैं। इधर पे देखिए बैटरी का बी माइनस का कनेक्शन इस साइड पे, बी वन, उसके बाद बी टू मिडिल पे, B three and B plus. तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए ये सभी कनेक्शन बी माइनस से बैटरी का माइनस, ये सभी कनेक्शन तो करना ही पड़ेगा। एक्सेस ये जो पिन है इसको आपको इधर पे सोल्डर करना पड़ेगा। कैसे सोल्डर करेंगे, ये पीछे पिन डालने के बाद पीछे इस पॉइंट पे सोल्डर करिएगा। सोल्डर करने के बाद इस कनेक्टर सेट को लगा के कनेक्टर का जो जो वायर है, जैसे कि देखिए B minus, B one, B two, B three, B four, उसको भी आप बैटरी पे कनेक्ट कीजिए। इसका मतलब आप कनेक्टर को भी।
बैटरी के साथ कनेक्ट कीजिए, इस वायर को भी बैटरी के साथ कनेक्ट कीजिए, क्योंकि दोस्तों कनेक्टर वाला जो वायर होता है ये बैलेंसिंग का होता है। आपने अगर सिर्फ ये वाला वायर को कनेक्ट किया और कनेक्टर का सेट कनेक्ट नहीं किया तो आपका बैटरी प्रॉपर बैलेंस नहीं होगा एंड बैटरी से आउटपुट नहीं निकलेगा। और आपने सिर्फ कनेक्टर किया मगर इससे बैटरी को शोल्डर नहीं किया इस पॉइंट से, ये सभी पॉइंट से, तो बैलेंस तो हो गया मगर आउटपुट नहीं निकलेगा। तो ये दोनों एरर आता है, इसमें आपको दोनों का ही करना पड़ेगा। मैंने कैसे किया आपको देखिए, आप लोग देखिए, ये है आपका बी माइनस का, तो इस साइड से मैंने कनेक्टर वाला वायर भी कनेक्ट कर दिया और इस साइड से मैंने बैटरी का भी माइनस टर्मिनल लगा लिया है। सेम बी वन पे देखिए, येलो वायर कनेक्टर का वो भी लगा लिया और बैटरी का भी जो वायर है वो भी कनेक्ट किया। बी टू पे, बी टू पे देख सकते हो, इस साइड से मैंने बैटरी को कनेक्ट किया और ये कनेक्टर का येलो वायर बी थ्री इधर पे सेम कनेक्शन किया मैंने एंड आखिर में बी प्लस उसमें भी मैंने सेम कनेक्शन किया है। इसके बाद दोस्तों अगर फिर भी ये दोनों के बाद भी आपको अगर प्रॉब्लम आता है कि भैया फिर भी आउटपुट नहीं आ रहा है, तो आप बैटरी को बिना इस्तेमाल कीजिए, बिना इस्तेमाल करके चार्ज पे बिठा दीजिए। पहले फुल, फुल चार्ज कीजिए, चार्ज करने के बाद ये बैटरी आपका काम करना चालू कर देगा। तो यही रहा दोस्तों फोर एस बी एम एस का फुल कनेक्शन का सिस्टम। और इस वीडियो में आपको कनेक्शन डायग्राम भी मिल गया है, इसको चेक करके आप इस बी एम एस को पूरा कनेक्ट कर सकते हो। रेस्ट बैलेंसिंग का भी आपको कनेक्ट करना है एंड नॉर्मल वायर भी कनेक्ट करना है, तब जाके इस बी एम एस का पूरा कनेक्शन कंप्लीट होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, बहुत जल्द मैं नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा। और अगर वीडियो में कोई भी आपको इन्फॉर्म, इन्फॉर्मेटिव चीज़ मिला तो ज़रूर से वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye.